रादकार अते कतल दे दोशी सरसे वाले साधनू पंजाब हर्याना हाई कोट तो राहत मिली है पैरोल अते फरलो नू लेके इसनू फिर राहत मिल गई है दालत ने हर्याना सरकार ते परशासन नू इजाज़त दे दती है कि तुसी डेरा मुखी नू पैरोल ते फरलो देंडा फैसला अपने पदर ते करो इस तो पहला सजी पीसी ने साधनू वारी वारी पैरोल मिलन दे खिलाफ पटीशन दायर कीती सी जिस तो बाद पंजाब रियाना हाई कोट ने हर्याने सरकार नू पुछा सी के एस दोशी साध वांगू ए दे नाल दे होर किन्ने कैदियानू तुसी इससे तना फरलो देनन हो इस दी जानकारी दे ओ ते नाल ये भी हुकम दिता सी के अगली वारी रामरहीमनू फरलो ते पैरोल देन तो पफैला सान नू पुछना है साधे पुछे बना इजाजत नहीं देनी पार होन रहत मिली है जाहिर तौरते ओंदे दिना दे विच्छ सरसे वाडा साध जेल चो फेर बाहर दिखाई दे हुगा ते उन्हों फरलो ते परोल भी कोई एक दो दिन दी नहीं वालके ती चाली वी दिना दी एस तरीके दे नाल दिती जांदी है मीन ने तो वज़ती परोल उन्हों आम तोरते ही दे दिती जांदी है पंजाब दे विच्छ श्रोमणी गुर्द्वारा परबंद कमेटी दिया जाली वोटां बांडरेंगा ने ए इल्जाम लाया है श्रोमणी अकाली दालने दे एस नो लेके मुख कमिशनर गुर्द्वारा चोना नो शिकायत भी देती है श्रोमणी अकाली दाल दे बुलारे डॉक्टर दलजीत सिंग चीमा ने इस दी जान करी दिती है कि आनवालिया एज़ी पीसी चोना दे लेई जाली वोटां दी तडाता रेजिस्ट्रेशन हो रही है ते सारा कुछ पंजाब सरकार दे इशारेती हो रही है इस दे वरोध काली दाल ने गुर्द्वारा चोना दे मुख कमिश्नर सेवा मुखत जस्टिस एसस सारो नो लेखती शिकायदार्च करवाई है पार्टी ने एस दी जांच कराउन आते मुल्समानों साकत सजामा देन दी मंग कीती है शिकायद दे बिच काली दल ने लिखे आए कि मोख कमिशनर गुरद्वारा चोना वल्लूं स्जपीसी दियां बोटा पादर्शी तरीके नाल बदा ओन याँस पस्ट बना ओन याँस पस्ट हदायता दितियां गईयां ने पार सरकारी पदर ते वड़ियां गड़ियां सामण याँने सबूत वजो काली दल ने वाटसेप चाट दे स्क्रीन शॉट वी नथी कीते ने लुदे आना जिले ते जगराओं ते रायकोट सब डिविजन दे नाल सबन दे ते एक वाटसेप गुरूप दे स्क्रीन शॉट सांजे कीते गई ने ए सारे सबूत दिन दे श्रूम सरकारां दे वल्लों अजादी दे हाड़े दे जशन मनाये जान गे ते एसे दिन किसाना दे वल्लों ट्रेक्टर मार्च कड़े जान गे। जोच भी जोचर दोट्र अटेशा चाल रही हुच्छ देख कती एगस नूँ दिन पूरे हो जानगे उस दन लखां किसान मस्दूर टे भीबियां दे एकाठ बॉड्रा ते होण गे एवी फैसला मेटिंग विच कीता गया है शिरोमनी गुर्द्वारा प्रबंदक कमेटी सिखा दे शिरोमनी संस्था ते ही बेद भी करन दे इलसाम किसने ते क्यों लाए ने पंतक लीडर बलदेव सिंग सिर्सा जोकी किसान मोर्चे दे विच्वी शामल ने उन्हाने प्रेस कॉन्फरेंस करके शिरोमनी गुर्द्वारा प्रबंदक कमेटी दे वलो सिख गुरु साहबाना दे लई अपमान जनक शब्दा वली किताब परकाशित करके वंड़ना वी शिरी गुरु ग्रांद साहिब जी दी बेद भी दे बराबर है दरसल खाल सा 25 तापना दे 300 साला प्रोग्राम होके शिपीसी ने एक विवादित किताब चापीसी जिस विच सिख गुरु आ लई अपमान जनक शब्द वरते गे उस किताब दे संबंध विची सिर्सा शिपीसी ते बेद विदे इलसाम ला रहे ने उना किया किताब पढ़न तो बाद होना ने मामला शिपीसी देते आनहेत विल्यांदा टाउनानु गलती दा एसास होया 2007 विच किताब वापस करन दी अपील कीती अते वापस करन दाउनाने दावावी कीता के थैसला लेले पर पर काशित कीतीया कापीयां दे विच्चों हाले तक सिर्फ पांच कापीयां ही केंदे वापस आ दे नाल मेटिंग केती गी निहांग परमजीत सिंग काली ते होरना सिंगा ने दरबार सभी दे नेडले दुकान दारानु कठे करके किया कि ता आर्मिक पुस्त का सिख मर्यादा मुताबिक ही वेचियां जान। ओना था क्या के एक बच्चा अदरबार सायब दी नेड़े एक दुकान तो घुड का सब लजा रहा सी निहांग सिंग ॒ उसमु राध के रोक्या गया ते गुड का सैब बेच कर दो चा किते भी जाके इसी बियत भी कर सकते इसलिए दुकानदार बिना जाँच कीते किसे वी व्यक्ती नो कोई वी तार्मिक पुस्तक ना देन ते ना ही दुकाना दे वेच मर्यादा तो बिना रखन केरला हाई कोट ने वाइनाड दे मुंड के यते चूरल मला इलाक्यां दे वेच ती जुलाई नुवडे पर माने ते टे गांखिसकन दे मामले अदा खुद नोटिस लेंदे आ एक केस दर्ज कीता है टिगांडे गंदिया कटना मांदे वेच कटो काट 400 तो वद लोग खतम हो चुके ने हजारान लोग बेकार हो गए ने जस्टिस एके जैश शंकर नामब्यार अते वीम श्याम कुमार ने अदालते रिजिस्ट्रार जनर्नल नूँ मीडिया दिया खबरान दे अदारते केस करंदा होकम दिता है डिवेजन बैंच ने इस मामले ते विचार किती है स्थानिक परश्यासन वलो बुद्धवार नूँ जारी अंकड़ां दे मताविक इना कटना मांदे वेचे डेट सो दे करीब लोग हाले वी लापता ने केरला दे मुख मंत्री पिन्राई विजियन न दस्या है के परदान मंत्री नरेंदर मोधी वी काल नूँ वायनाड पॉंचन गेटे गां डिगन करके जड़े प्रबावित हुए ने इलाके उना दाद दौरा करंगे सीम ने उमीज जुताई के परदान मंत्री आफट पीड़ता ने मोडवसे बेदली उसारू कदम चुकन गेटे गां खिसकन दिया इना कटनावा नू कौम्मी जां गंबीर आफट एलानन दीवी सूबा सरकार ने अपील किती है बंगला देश विच सारे पार्ती वीजा आरजी केंद्रा नू अनमिते समेद ले बांध कार दिता गया है आई वी एसी दी वेबसाइट ते जानकारी दिती गई सी के बंगला देश ते विच चल रही अस्थिरता दिकर के सारे वीजा के इंदर अगले नोटिस तक बांध रहेंगे मंगला देश विच स्यासी उथल पुथल तो बाद वड़ी गिंती विच लोग पारत आणा चौंदे सन ऐसे करके फैसला ले आ गया श्रियकालतक साहब ते पिछले दिनी पांज सिंघ साहबान दी मिटिंग तो बाद श्रियकालतक साहब तो निशान साहब दा रंग केसरी तो बसंती जासुरमई करंदे आदेश जारी होए सान जिस तो बाद SGPC ने भी सारे दुनिया पर दे गुरुकरांदी लई ए सरकुल पुषाक का होना चाहिए इना हुकमा ते सब तो पहला अमल सुल्तानपुर लोधी दे गुर्द्वारा बेर साहिब ने कीता सी उस तो बाद होन साचकंड सरी दर्बार साहिब दे विचस थापिन निशान साहिब दे पुषाक के वी बदल दते गए ने बसंती रंग दे पुषाक के इच्ड़ आ देते गे एज़ी पीसी ने सपष्ट कीता सी के सिक्रायत मर्यादा मताबेक निशान साहिब दे पुषाक के दर्ब संती जांसुर्मई होना चाहिए पारदी सब तो वड़ी अदालत ने आज दो जणया नूँ वड़ी राहत देती है पहली राहत खडूर साहिफ दे अम्रित पाल सिंग नू मिली है सुप्रीम कोड ने जेल दे वेच बांद अम्रित पाल सिंग दी लोगसबा मेंबर वजों चोन खिलाफ दायर पटिशन नूँ खारिच करके पटिशनर नूँ चटका दता है ते अम्रित पाल नू रहत दती है पटिशन दे विच संविदा अंदीता राच रासी दा हवाला दता गया जो संसल मेंबर दी योगता नाल चुड़या होया पटिशन करता व्यक्तिगत तौरते पेश होया सी उसने इस केस विच जवाब दे नंबर चार दे संविदा आन प्रती वफादारी दे पिछले समेच देते इंकार कर देता सी जैनिके अम्रित पाल ने समिदा आन दे खिलाफ बयान देता सी बैंच ने इस ते कहा कि तुसी चोंड पेटिशन दायर करो इस बुता दा दा मामला है इसली परक्रियाओन निर्दार रहत ने बैंच ने पेटिशन दे विचार करन तो इनकार कर दे होए तो अड़ात ता अनवाद कहा के इनू खारिज कार देता है। हालांके प्रतिशनर ने कहा सी के ओ ख़डूर साहे भाल के दा वोटरता नहीं है पर अमरित पाल दे ब्यान तो उसनों तकलीफ पहुंची। प्रतिशन ते सुनवाई कर दे है सुप्रीम कोर्ट दे जस्टिस बी आर गवाई ते जस्टिस के वी विश्व नाथन दे बैंच ने कहा कि तुसी चोन प्रतिशन दायर कीती है। दे विच आपने खिलाफ लगे एनसे नों भी चैलेंज कीता हुए है जिसते अदालत ने सरकार तो जवाब भी मंगया हुए है। तिन शर्तां भी लादतियाने। पहली यह है कि उनानों दस लखर पहिए दा बॉंड पर ना पहुगा। दूसरी उनानों दो जमानत दार पेश करने पहाणगे। तीसरी शर्त यह है कि अपना पासपोर्ट सरेंडर करनगे अदालत विच देके जानगे। जरान अदालत ने फैसले विच हेट लिया अदालता मलों जमानत ना देन ते अजंसियान दे कम काज करन दे तरीके ते वी गंबीर स्वाल खड़े किते। जिस्ता असर सीम अरविंद केजरीवाल दे केस दे वेच रहती रूप चे देखनों भी मिल सकते। जमानत मिलन तो बाद मुखमंतरी पकवंतमान ने कहा सचाई दी जित होई है ससोधिया जिनू जमानत मिली है। आम आदमी पार्टी दे रासवा मेंबर संजे सिंग ने कहा ससोधिया नू बदला खोरी दी वज़ा करके स्तारामी ने जेल्च रख्या गया। उना दी जिन्दगी दे स्तारामी ने कौन वापस करूगा क्या को इस तारामी ने जना ट्रायल शुरू होया ना पैसे दी रेकवरी होई। जनसिया ने सिर्फ चूठा केस चलाया ते एकेंदर दे मूतिच पेड़ है। क्या भारती जन्ता पार्टी उनके इन जीवन के सत्रा महीनों का हिसाब देगी। जो सायद दिल्ली के स्कूलों को बनाने में काम आता। बच्चों को अच्छी सिक्षा देने में काम आता। जिंदगी के वो सत्रा महीने आपने जेल में डाल कर बरबात किये मनीस सिसोदिया के मनीस सरवोच नयायले का हिर्दे से आभार है सर जुका के नमन है कि लंबे इंतजार के बाद नयाय मिला एक फैसला आमादनी पार्टी के पक्ष में मनिस सिसोधिया जी के पक्ष में और एक एक कारकरता इस फैसले से उत्साहित है एक एक देश्वासी दिल्ली का नागरिक इस फैसले से खुश है हमने सान उमीद है इस ता असर केजरी वालदी बेल दे रूप चम मिलेगा जानी कि उननों केजरी वालदी जमानत मिलन दी भी उमीद है